कहीं ऐसा ना हो कि जब आपका सेल्स वॉल्यूम बहुत बड़ा हो जाए तो आप जिसके पास सेल है उसको बहुत सारे सप्लायर माल देने के लिए तैयार है और इसका सेल्स कोई भी वेंडर या कोई भी मैन्युफैक्चरर आपसे कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, इसीलिए ध्यान रखिए सबसे ज्यादा जो आपको फोकस करना है। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, कल्पना कीजिए एक ऐसे लैंड की जो बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है और वहां पर एक बहुत बड़ी टाउनशिप बनाई जानी है और इस टाउनशिप में हर वो एम्यूनिटीज़ है जिसके बारे में आप सोच सकते हैं, जैसे रहने के लिए फ्लैट, फैक्ट्रीज, कोठी, बंगलो, फार्म हाउसेज, विलाज और उसके अलावा वहाँ पर cinema hall, parking area, hospital, school, college, industrial area, बहुत कुछ डेवलप होना है। तो आपको क्या लगता है कि क्या एक व्यक्ति या एक कंपनी पूरी टाउनशिप को डेवलप कर देगी? हाँ, ऐसा हो भी सकता है। कई बार देखा गया कि पूरी की पूरी एक टाउनशिप को डेवलप करने के लिए एक ही कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है। अब वो कंपनी क्या सारी चीज़ें खुद करती है? नहीं, वो कंपनी हर उस कंपनी को कॉन्टैक्ट करती है जो जिस तरह के प्रोडक्ट या सर्विस में डील करती है। जैसे मान लीजिए एक बहुत बड़ी टाउनशिप का डेवलपमेंट होना है तो वहाँ स्कूल, पार्क, हॉस्पिटल, घर, कोठी, बंगलो, फार्म हाउस, जो कुछ भी आप सोच सकते हैं वो हर चीज़ यहाँ पर लगनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी किस चीज़ की? उन लोगों की जो उसकी पूरी प्लानिंग करेंगे, पूरी टाउनशिप का एक मास्टर प्लान बनाएंगे, जिसमें आगे सबसे पहले आर्किटेक्ट्स जो पूरा का पूरा एक प्लान डेवलप करेंगे कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या होना चाहिए, कैसे रोड होने चाहिए, कैसे सीवरेज होनी चाहिए, किस तरह की इलेक्ट्रिसिटी की लाइंस वहाँ पर होनी चाहिए, कहाँ हॉस्पिटल चाहिए, कहाँ सिनेमा हॉल चाहिए, कहाँ मॉल चाहिए, कहाँ पार्किंग एरिया चाहिए, कहाँ बच्चों के लिए पार्क चाहिए, कहाँ सिटिंग एरिया चाहिए, मतलब कहाँ रेजिडेंशियल होना चाहिए, कहाँ कॉमर्शियल होना, सब कुछ डिसाइड करेंगे। आर्किटेक्ट फुल फ्लैश प्लान बनाएगा पूरी टाउनशिप का और उसके बाद उसका कॉन्ट्रैक्ट किसी कॉन्ट्रैक्टर या बिल्डर को दे दिया जाएगा और वो बिल्डर अब यहाँ काम शुरू करेगा लोगों के साथ मिलकर कॉन्ट्रैक्ट करने की। वो बिल्डर हर उस इंडस्ट्री को कॉन्टैक्ट करेगा जिस तरह की सर्विस या जिस तरह का प्रोडक्ट उसको चाहिए। फाइन। अब ये कंस्ट्रक्शन में क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं? अगर कंस्ट्रक्शन की हम बात करेंगे तो सबसे पहले बिल्डर का काम होगा वहाँ पर कंस्ट्रक्शन तैयार करना। कंस्ट्रक्शन में हर चीज़ शामिल हो गई, उसको चाहिए ब्रिक्स चाहिए, स्टोन चाहिए, कंक्रीट चाहिए, सीमेंट चाहिए, स्टील बार चाहिए, स्क्रैप फोल्डिंग चाहिए, वुड चाहिए, स्टोन चाहिए, हार्डवेयर चाहिए, सैनिटरी चाहिए। और जब वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें डेवलप हो जाएंगी तो इंडस्ट्रियल लैंड पर ज़रूरत पड़ने वाली चीज़ें जैसे इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, हॉस्पिटल्स चाहिए, हॉस्पिटल का इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, उनके इक्विपमेंट्स, स्कूल्स कॉलेजेस के इक्विपमेंट्स, पार्कों में लगने वाली लाइट्स, यहाँ तक कि पेड़ तक लगाए जाने के लिए कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा। फिर अगर जहाँ फ्लैट्स बन रहे हैं, कोठी बन रहे हैं, फार्म हाउस बन रहे हैं, बंगलोज बन रहे हैं, वहाँ kitchen, wardrobe, vanity, LED panel, gate, grill, railing, window, light, wallpaper और आर्किटेक्चर पूरा प्लान इसको तैयार करेगा। तो कहने का मतलब ये सारी की सारी जितनी भी रिक्वायरमेंट्स हो सकती हैं, जितनी भी आप सोच सकते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें कॉन्ट्रैक्चुअल manufacturing के अंतर्गत लोगों से बनवाई जाएगी, कंपनीज को उसका ऑर्डर प्लेस किया जाएगा। अब अगर आप भी इस बहुत बड़ी टाउनशिप के डेवलपमेंट में आपको लगता है कि मैं इस तरह के प्रोडक्ट में डील करना चाहता हूं या किस तरह के प्रोडक्ट में डील करूं, तो आप इस business को कैसे शुरू कर सकते हैं कॉन्ट्रैक्चुअल manufacturing का। सबसे पहला काम क्या होगा, सिलेक्ट अ प्रोडक्ट। आप सबसे पहले क्या काम करेंगे कि इस पूरी की पूरी कायनात में आपको कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जिस पर आप डील करना चाहते हैं, आपकी पसंद किस तरह की है, या आपको क्या लगता है फ्यूचर में कौन सा प्रोडक्ट डेवलप होगा या कौन सा प्रोडक्ट भविष्य में नॉन कॉम्पिटिटिव होगा और ज़्यादा प्रॉफिट आपको देने वाला होगा। जो प्रोडक्ट आपने सेलेक्ट किया है, आप सर्च करेंगे उसके सप्लायर, वेंडर एंड मैन्युफैक्चरर। आप देखेंगे कि उस प्रोडक्ट को बनाने वाले उस पूरे इंडिया में या पूरे विश्व में कौन-कौन से ऐसे मैन्युफैक्चरर हैं या सप्लायर हैं या वेंडर्स हैं जो आपको प्रोडक्ट दे सकते हैं। उनके बाद, उसके बाद क्या करेंगे, आप उनकी प्राइसिंग लेंगे, प्रोडक्ट सैंपल लेंगे, कैटलॉग लेंगे, प्राइस लिस्ट लेंगे, सारी डिटेल उनसे कलेक्ट करेंगे एंड मेक अ वेंडर और सप्लायर कॉन्ट्रैक्ट। अब आप उनसे कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, एक एग्रीमेंट करेंगे। जैसे हमारे वाले केस में जब हम किसी को फ्रेंचाइजी देते हैं तो एक तरह से जो बायर है जिसने फ्रेंचाइजी ली है वो हमारे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करता है। उस कॉन्ट्रैक्ट में टर्म्स एंड कंडीशन क्या होती हैं कि भाई आप मुझे कैसे कैसे प्रोडक्ट देंगे, कितने टाइम में डिलीवरी देंगे, क्या क्या सपोर्ट एंड सर्विसेज देंगे, और कहीं ऐसा तो नहीं कि आप मेरे एरिया में किसी और को भी फ्रेंचाइजी दे देंगे। तो हम उनको क्या करते हैं, एक टेरिटरी देते हैं काम करने के लिए। ठीक उस तरह से आप अपने वेंडर से बात करेंगे कि भाई मेरे एरिया में या इस इंडस्ट्री में आप किसी और को सप्लाई नहीं देंगे, या मेरे इस तरह के जोन में आप सप्लाई नहीं देंगे, उसको बाउंड करेंगे। उसके बाद ask for terms and condition. आप पूछेंगे कि भाई एज ए सप्लायर आपकी टर्म्स एंड कंडीशन क्या है, जैसे आपका प्रोडक्ट का डिलीवरी टाइम क्या है, पेमेंट आप किस तरह से लेते हैं, आफ्टर सेल सर्विस कौन देगा, प्रोडक्ट की गारंटी एंड वारंटी से संबंधित सारी जानकारी आप अपने वेंडर से लेंगे। और वेंडर से जो बनाया हुआ हमारा कॉन्ट्रैक्ट है, ये जो हमने कॉन्ट्रैक्ट ड्राफ्ट किया है, इस कॉन्ट्रैक्ट में वो सारी चीज़ें मेंशन करेंगे। अब वेंडर आपसे कॉन्ट्रैक्ट क्यों करेगा? क्योंकि आपके पास सेल्स वॉल्यूम है। ध्यान रखिएगा, दुनिया में किंग वही है business में जिसके पास सेल्स है, है ना। जिसके पास सेल है उसको बहुत सारे सप्लायर माल देने के लिए तैयार है और इसका सेल्स वॉल्यूम बहुत बड़ा है, उसके साथ वेंडर बाउंड होकर अंडर अ कॉन्ट्रैक्ट काम करने के लिए तैयार है। जैसे मारुति जैसी कंपनी जब गाड़ी बनाती है कोई भी नई, तो उसको सीएट टायर्स या ब्रिजस्टोन टायर या एमआरएफ टायर जैसी कंपनी कॉन्ट्रैक्ट करती है, लॉक बनाने वाले कंपनी, शीशा बनाने वाली कंपनी, अलग अलग प्रोडक्ट जो बनाते हैं सारी कंपनी उनसे टाई अप करती हैं, कॉन्ट्रैक्ट करती हैं और वो ये विश्वास दिलाती हैं कि ऐसा प्रोडक्ट हम मार्केट में डायरेक्ट ओपन लॉन्च नहीं करेंगे, आपको एज ए ओईएम ही सप्लाई हम देंगे, है ना। ये सारी चीज़ें करना। और उसके बाद क्या करना है, अगर आपने किसी भी व्यक्ति को contract manufacturing का काम दिया है तो manufacturing करा के करेंगे क्या आप? आपको करनी होगी सेल। तो सेल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सर्च बायर। आप सबसे पहले बायर ढूंढें। अब बायर ढूंढने की टेंडेंसी क्या है, आप डोमेस्टिक बायर भी ढूंढ सकते हैं, आप इंटरनेशनल बायर भी ढूंढ सकते हैं, आप ऑनलाइन बायर भी ढूंढ सकते हैं। और इससे रिलेटेड बहुत सारे Videos ऑलरेडी मैंने मेरे चैनल पर दिए हुए हैं।
आप उन वीडियोस को ज़रूर देखें कि भाई इंटरनेशनल बायर कैसे ढूंढें, ऑनलाइन बायर कैसे ढूंढें या ई कॉमर्स के जरिए प्रोडक्ट सेल कैसे करें, क्योंकि आपके पास मैन्युफैक्चरर ऑलरेडी है। ऑफर प्रोडक्ट विद प्राइस, आप अपने प्राइसिंग के साथ प्रोडक्ट को अपने क्लाइंट को, अपने बायर को ऑफर करें। गेट एडवांस पेमेंट, और जैसे ही आपको एडवांस पेमेंट आए वो सारा का सारा ऑर्डर अपने सप्लायर और वेंडर को दें जिससे आपने कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है। उस कॉन्ट्रैक्ट में ये भी मेंशन होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि जब आपका सेल्स वॉल्यूम बहुत बड़ा हो जाए तो आप किसी और वेंडर से मटेरियल लेना शुरू कर दो। तो उसकी टर्म्स एंड कंडीशन दोनों तरफ से होती हैं, आपकी सुविधा के लिए भी तो उसकी सुविधा के लिए भी, आपके अधिकार के अनुसार भी तो वेंडर के अधिकार के अनुसार भी। तो वो सारा कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। उसके बाद get material from supplier and supply to the buyer, material supplier से लें और बायर को सप्लाई दें। यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है contract manufacturing में कि आपके पास सेल्स का वॉल्यूम इतना बड़ा हो कि कोई भी वेंडर या कोई भी मैन्युफैक्चरर आपसे कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए तैयार हो जाए। इसीलिए ध्यान रखिए, सबसे ज़्यादा जो आपको फोकस करना है वो सेल्स को फोकस करना है, क्योंकि जितना बड़ा सेल्स वॉल्यूम आपके पास होगा, जितनी ज़्यादा सेल्स आपके पास होगी, उतने ज़्यादा सप्लायर आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट करने के इच्छुक होंगे और आपके साथ मिलकर काम करना शुरू करेंगे। इसीलिए फ्रेंड्स, आप business की वीडियोस को बहुत ध्यान से देखें और न केवल देखें, उसके नोट्स बनाएं। नोट्स बनाने के बाद business में उसको इंप्लीमेंट करें और कोई भी प्रॉब्लम आए आप हमारी टीम से कॉन्टैक्ट करें और कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो ना, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूं, हमारी कंपनी भी मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जो एक लिमिटेड कंपनी बनी, उसका शुभारंभ भी एक स्मॉल स्केल business से हुआ था। हमने भी बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर्स से, बहुत सारे सप्लायर से कॉन्ट्रैक्चुअल manufacturing कराई थी और आज हमारी खुद की इंडस्ट्री है, क्योंकि हमारे पास सेल्स वॉल्यूम बहुत बड़ा है और आज बहुत सारे लोग हमारी कंपनी के डीलरशिप, फ्रेंचाइजी या associate partner, FLB partner, BRP partner बनके अपनी स्टेट में, अपने जोन में एक बहुत अच्छा business कर रहे हैं। और हमारे प्रोडक्ट्स हैं stainless steel modular kitchen, bathroom vanity, wardrobe, steel interior और स्टील से संबंधित बहुत सारे प्रोडक्ट्स हम लोग नए नए डेवलप करते रहते हैं। और हमारे फ्रेंचाइजी स्टोर्स, डीलर्स और एसोसिएट पार्टनर्स के साथ मिलकर हम पूरे इंडिया में तो manufacturing करने के अलावा एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं हम प्रोडक्ट को। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस विजन के साथ business करते हैं। और हम भी जो हमारे बायर हैं, एक तरह से हमारे फ्रेंचाइजी या डीलर हैं, उनके साथ हम एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। उस कॉन्ट्रैक्ट के अंतर्गत ही हम उनको मटेरियल सप्लाई देते हैं ताकि वो भी एक टेरिटरी में अच्छे से काम कर सके। अगर आप फ्रेंचाइजी के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो आप इन नंबर्स पर कॉल करके भी बात कर सकते हैं। इसके अलावा business से रिलेटेड कोई भी प्रश्न वो कमेंट बॉक्स में आप लिख दें। दोस्तों, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके। इसीलिए मैंने अपनी इंडस्ट्री को ना ओपन पब्लिक के सामने खोल कर रख दिया है कि हम काम कैसे करते हैं और क्या सेगमेंट है। जिनको लगता है हमारे साथ जुड़ के काम करना है उनका वेलकम है, जिनको लगता है सीख कर समझ कर खुद काम करना है उनका भी वेलकम है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।